नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। तो आज के वीडियो लेक्चर में हम कुछ ऐसे हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सॉल्यूशन की बात करेंगे, जैसे कि जो आपको घाव हुआ है, जो इंजरी हुई है, उसको सूखने में काफ़ी देरी हो रही है। मतलब कि आपको जो है वो जख्म या फिर जो घाव हुआ है वो बहुत ही तेज़ी से सुखाने हैं, या फिर ऐसा हो रहा है कि वो सूख नहीं रही है और आपको उन्हें सुखाना है। फिर तीसरी कंडीशन हम देखें तो आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है और वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन स्पेशली स्किन में हुआ है, स्किन के ऊपरी हिस्से में हुआ है और वो जो है वो ठीक नहीं हुआ। और जो टाँके लिए गए हैं किसी भी इंजरी के बाद और वो टाँके जो है वो कई बार पकने लगते हैं, वहाँ पे पस फॉर्मेशन होती है और उसको हम कहते हैं कि टाँकों में इन्फेक्शन हो जाना। तो ये सभी जो हेल्थ प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने के लिए एक बहुत अच्छी medicine है, उसके बारे में हम सीखते हैं आज के वीडियो लेक्चर में और जानेंगे कि कैसे वो काम करती है और कैसे ये सभी हेल्थ प्रॉब्लम को सॉल्व करने में वो medicine हमारी हेल्प करती है। तो आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं नियोस्पोरिन पाउडर के बारे में। तो वीडियो ज़रूर से देखें एंड तक और डिटेल में सीखें नियोस्पोरिन पाउडर के बारे में। तो कई बार होता यह है कि आप medicine लेते हैं, ओरली भी टैबलेट वगैरह खाते हैं या फिर इंजेक्शन वगैरह लगवाते हैं, फिर भी कई बार जो कुछ जख्म होते हैं वो ठीक नहीं होते। तो उस वक्त ये जो पाउडर होता है एंटीबायोटिक का वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव साबित होता है। तो ये जो है वो एक ऐसे क्लास के मेडिकेशन है कि जिसको हम एंटीबायोटिक की कैटेगरी में रखेंगे और ये एक एंटीबायोटिक पाउडर है और उसका जो ब्रांड नेम है वो नियोस्पोरिन है। और स्पेशली जो हमारे स्किन के अंदर बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होते हैं उसको ठीक करने के लिए ये नियोस्पोरिन पाउडर को जो है वो प्रिस्क्राइब किया जाता है। तो उसका हम कंटेंट यहाँ पे हम देखें तो उसके अंदर है पॉलीमिक्सिन है, बेसिट्रासिन है और नियोमाइसिन जैसे तीन अलग अलग एंटीबायोटिक का कॉम्बिनेशन यहाँ पे प्रेजेंट है। और पाउडर जो है वो 10 ग्राम में आता है और यहाँ पे उसका आप ये लेबल देख सकते हैं कि कितने यूनिट्स कौन से एंटीबायोटिक के इसके अंदर प्रेजेंट है। अब बात करते हैं कि नियोस्पोरिन बनाता कौन है, मतलब कि उसका मैन्युफैक्चरर कौन है। तो GSK के जिसको हम ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड कहते हैं वो उसके मैन्युफैक्चर है और ये एक Indian research based pharmaceutical and health care company है कि जिसकी हेड ऑफिस जो है वो इंडिया में मुंबई में है। तो ये जो पाउडर है वो डस्टिंग पाउडर की कैटेगरीज में आता है। एंटीबायोटिक का ये एक डस्टिंग पाउडर है। और यूज़ हम देखें तो जो स्किन इन्फेक्शन होते हैं, तो जो स्किन इन्फेक्शंस को ठीक करने के लिए जो घाव है वहाँ पे जख्म जो बन जाते हैं वो पकने लगते हैं, वहाँ पे पस फॉर्मेशन हो रही है, तो उसको प्रिवेंट करने के लिए, उसको ठीक करने के लिए और उसको सुखाने के लिए ये मेडिकेशन बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। तो ये देख रहे हैं कि इस तरह से कोई इंजरी है, टाके पकने लग रहे हैं, या फिर आपको कोई बॉइल्स वगैरह हुआ है, जैसे कि फोड़ा फुंसी हुआ है और वो ठीक नहीं हो रहा है, आपने क्रीम भी लगा ली, medicine भी खाई है, फिर भी वो ठीक नहीं हो रहा, तो उस वक्त ये नियोस्पोरिन पाउडर काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प करता है। तो ऐसे ही आपको अलग अलग बीमारियों के बारे में सीखना अच्छा लगता है, उनके उपचार के बारे में सीखना अच्छा लगता है, तो जो हमारी बुक है डिसीज एंड ट्रीटमेंट, उसको आप ज़रूर से ऑर्डर कर सकते हैं। तो ये बुक को ऑर्डर करने के लिए आप दिए गए नंबर पे हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो बुक आपको कलरफुल डायग्राम्स के साथ मिल जाएगी, तो ये बुक को ज़रूर से ऑर्डर करें। ये दिए गए नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। टॉपिक पे वापस आते हैं और उसकी लेबल स्टडी करें तो लेबल में यह है कि एंटीबायोटिक पाउडर यहाँ भी लिखा है, 10 ग्राम की क्वांटिटी में आपको मिल जाता है। खास ये वाला लेबल इसका आपको अच्छे से रीड करना है कि जो मैं यहाँ पे हाईलाइट करता हूँ कि यह सिर्फ एक्सटर्नल यूज़ के लिए ही है, सिर्फ स्किन के बाहरी हिस्सों में ही लगाना है। आपके किसी भी इंटरनल ऑर्गन में ये पाउडर को ना लगाए, जैसे कि कोई वजाइनल कैविटी है, पेनिस का फॉर स्किन का जो एरिया है, या फिर ईयर्स का एरिया है, आइज़ वगैरह है, कहीं पे भी ये पाउडर को लगाना नहीं है। सिर्फ और सिर्फ जो खुले घाव है, जो जख्म है, वहीं पे ही ये पाउडर को अप्लाई करना है। फिर उसका जो कंटेनर है उसको अच्छे से टाइटली क्लोज पैक करके आपको रखना है। और स्टोरेज कंडीशन की यहाँ पे लिखा है कि 30 डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर ना होना चाहिए, जहाँ पे भी आप ये पाउडर को रखते हैं टेम्परेचर 30 डिग्री से कम होना चाहिए। फिर एक बात यहाँ पे ध्यान रखनी है आपको कि उसका ये जो ढक्कन है वो अच्छे से प्रॉपर बंद करके रखना है और ड्राई प्लेस पे रखना है कि जिससे कोई मॉइस्चर वगैरह ये पाउडर के अंदर ना जाए। अगर कोई मॉइस्चर जाता है तो ये पाउडर आपका ख़राब हो सकता है। वर्किंग की हम बात करें कि काम कैसे करता है, तो ये एंटीबायोटिक क्या करेगी कि जो बैक्टीरिया है और बैक्टीरिया अपनी ग्रोथ कर रहे हैं और उसके कारण आपका इन्फेक्शन हो रहा है, तो ये बैक्टीरिया क्या को किल करेगा। मतलब कि ये जो हमारे एंटीबायोटिक मेडिकेशन है वो बैक्टीरिया की ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल जो सेल वॉल सिंथेसिस की जो प्रोसेस होती है उसी को इनहिबिट कर देती है। तो यहाँ पे मैं आपको डायग्रामेटिकली समझाता हूँ तो आपको इजीली समझ में आएगा कि ये मान लो कि ये बैक्टीरिया का सेल है और उसके आसपास ये है उसकी सेल वॉल। अगर सेल वॉल उसकी अच्छे से प्रोटेक्टिव रहती है तो बैक्टीरिया अपना ग्रोथ करता है।
बट हमारी ये जो मेडिकेशन है वो क्या करती है, जो सेल वॉल है उसका जो सिंथेसिस होता है, मतलब कि जो दीवार बनती है, जो सेल वॉल बनती है, उसी को वो बनने नहीं देता और बनी हुई है तो उसको तोड़ देगा, जिसके कारण क्या होता है कि सेल वॉल ब्रेक हो जाने से बैक्टीरिया की डेथ हो जाती है, जिससे इन्फेक्शन आपकी बॉडी में धीरे धीरे कम हो जाता है एंड पेशेंट ठीक होते हैं। तो मेन जो रिस्पॉन्सिबल बैक्टीरिया है और बैक्टीरिया के सेल वॉल डिस्ट्रॉय हो जाएगी तो बैक्टीरिया भी डिस्ट्रॉय हो जाएगा और बैक्टीरिया डिस्ट्रॉय हो जाएगा तो आपका इन्फेक्शन जो है वो ठीक हो जाएगा। डोज की हम बात करें तो जो अफेक्टेड एरिया है वहाँ पे आपको दिन में दो से तीन बार जो है वो ये पाउडर को वहाँ पे स्प्रिंकल करना है। और ध्यान ये रखें कि ये पाउडर अप्लाई करने से पहले अच्छे से आप हैंड वॉश कर लें और उसके बाद ही ये पाउडर को दिन में दो या तीन बार जो है वो वहाँ पे अप्लाई करें। प्राइस की हम बात करें तो जो हमने लेटेस्ट प्राइस देखी थी आज, उसके अकॉर्डिंग टू उसकी प्राइस है one hundred and three point ninety five, मतलब कि अराउंड वन ज़ीरो फोर रुपीज़ के आसपास उसकी जो है वो प्राइस है एक बॉटल की, कि जिसके अंदर आपको दस ग्राम ये पाउडर मिल जाता है। साइड इफ़ेक्ट्स की हम बात करें तो कुछ लोगों को अगर इसके कंटेंट की एलर्जी है या फिर ये पाउडर सूट नहीं करता तो उनको इसके कारण इचिंग हो सकती है, स्किन पे इरिटेशन हो सकता है, रैशेज हो सकते हैं, रेडनेस, और जहाँ पे आपने अप्लाई किया है वहाँ पे स्वेलिंग आ सकती है। तो अगर ऐसे कोई भी साइड इफ़ेक्ट आपको होने लगती है तो ये पाउडर को यूज़ करना तुरंत ही बंद कर दे और आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को कांटेक्ट करें और उनसे कोई दूसरा सेफ अल्टरनेटिव ऑप्शन आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे फिर से मैं बताना चाहूँगा कि आप हमारी जो बुक है उसको ज़रूर से ऑर्डर करें। बुक ऑर्डर करने के लिए यहाँ पे आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। आगे समझते हैं वार्निंग्स के बारे में कि वायरल और फंगल के स्किन इन्फेक्शन है, ईयर इन्फेक्शन है और रप्चर हुआ है ईयर ड्रम, तो वहाँ पे ये पाउडर को अप्लाई ना करें अगर ये सब कंडीशन है तो। एंड ये पाउडर लगाने के बाद दो तीन घंटे तक या फिर मिनिमम तीन घंटे तक वो एरिया को आप वॉश ना करें। और जो बच्चों में अगर उनकी एज जो है वो मोर देन टू ईयर्स है तो ही यूज़ करें। अगर दो साल से कम एज है बच्चों की तो उसको ये पाउडर ना लगाए। तो ये खास आपको ध्यान रखना है। फिर ये जो कंडीशन है कि सोराइसिस है, अर्टिकेरिया है, एक्जिमा है, विटिलिगो की कंडीशन है, एक्ने है, लाइकन प्लानस है, तो ये सभी कंडीशन में ये पाउडर को आप अप्लाई ना करें। दूसरे कुछ वार्निंग हम देखें तो जो सनबर्न्स होते हैं, ब्लिस्टर्स बन जाते हैं, ओपन वाउंड होते हैं कुछ ऐसे कि जहाँ से ब्लड भी आ रहा है, देखो यहाँ पे जिस तरह से ब्लड आ रहा है, तो ऐसे कंडीशन में उस वक्त ये पाउडर को अप्लाई ना करें। फिर आ, लैक्टेटिंग मदर है, प्रेगनेंसी है, तो एक बार आपके गायनेकोलॉजिस्ट की ज़रूर से सलाह लें और अगर वो आपको परमिशन देते हैं तो ही ये पाउडर को वहाँ पे अप्लाई करें। तो ये हो गई प्रेगनेंसी रिलेटेड इंफॉर्मेशन। अब समझते हैं उसके ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस। तो अगर आप एमिकासिन ले रहे हैं ओरली या फिर आपको उनका इंजेक्शन लिया है, जेंटामाइसिन का इंजेक्शन लिया हुआ है या फिर टोब्रामाइसिन, तो अगर आपने ये तीन एंटीबायोटिक यूज़ की है तो उसके साथ नियोस्पोरिन डस्टिंग पाउडर को अप्लाई ना करें, because उनकी ये ड्रग ड्रग इंटरेक्शन एक दूसरे के साथ हो सकती है। तो ऐसे कंडीशन में ये पाउडर वहाँ पे अप्लाई ना करें या फिर कुछ घंटों के बाद आप ये पाउडर को लगा सकते हैं कि एटलीस्ट आपने ये इंजेक्शन लिया है तो उससे आठ या दस घंटे के बाद ही ये पाउडर को वहाँ पे लगाना चाहिए। तो अगर आपको मेरा ये वाला वीडियो अच्छा लगा है तो यहाँ पे क्लिक करके मेरा ये वीडियो भी देख सकते हैं कि जहाँ पे भी आपको डिटेल में नॉलेज मिल जाएगी। और यहाँ तक आ गए हैं तो आप चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब करें। Good luck and all the best.